Hello everyone, this is Harsha, welcome to my channel CryptoHindi. So hi guys, आज की video another special and important video है। सो ये इन्वेस्टमेंट बेस्ड वीडियो है, बट डेफिनेटली इसमें एक ह्यूज अपॉर्चुनिटी है। सो, आज की वीडियो में बात करेंगे dookey dash के बारे में, which is coming from Bored Ape Yacht Club. So Bored Ape Yacht Club जिसने बनाया उसी टीम से एक और एनएफटी कलेक्शन आ रहा है, उसका नाम है Dookey Dash, which is a NFT skill based NFT minting event. So आज की वीडियो में सारे डिटेल्स आपको एक्सप्लेन करूंगे, प्रोजेक्ट क्या है, इसमें कैसे पार्टिसिपेट करना है, क्यों पार्टिसिपेट करना है, कितना एक्सपेक्ट कर सकते हैं, सारे डिटेल्स इस वीडियो में रहेगा। सो वीडियो जरूर एंड तक देखना। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने चैनल को फर्स्ट टाइम आते हो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना एंड जो भी डाउट्स है क्लैरिफिकेशन कमेंट सेक्शन में मेंशन करना। इस वीडियो का लाइक टारगेट जो है 500 लाइक, सो अभी के अभी वीडियो लाइक बटन के ऊपर क्लिक करना। So let's begin the video guys. So first thing guys, इसके बारे में ऑलरेडी मैंने Twitter में पोस्ट किया कुछ ही देर पहले। सो, अगर आप अभी तक मेरे Twitter को फॉलो नहीं करा तो तुरंत Twitter को फॉलो करना, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो, इसमें इंटरेस्टिंग अपडेट जो मैं यूट्यूब में नहीं डाल सकता वो सारा इसमें मैं पोस्ट करते रहता हूँ ऑन रेगुलर बेसिस। सो अभी हम बात करते हैं ये Dookey Dash skill based minting event क्या है, what is it, why to join and how to join. So ये क्यों ज्वाइन करना वो सारा बताऊंगा। First thing, what is it. So ये एक जो है एक another NFT collection from Yuga Labs. So अगर आप Yuga Labs के बारे में आइडिया नहीं है तो Yuga Labs का अदर कलेक्शन के बारे में बताऊंगा। सो फर्स्ट इसका टॉप मोस्ट कलेक्शन जो है उसका नाम है Bored Ape Yacht Club. So अगर आपको Bored Ape Yacht Club के बारे में पता नहीं है तो आपको एनएफटीज के बारे में कुछ नहीं पता। So very simple. So Bored Ape Yacht Club जो है one of the blue chip NFT collection in the entire ecosystem of NFT space. So इसका प्राइस जो है अभी फ्लोर प्राइस 73 इथेरियम चल रहा है। You can imagine the price of this NFT collection. So उसी प्रोजेक्ट का अनदर कलेक्शन जो है म्यूटेंट एप याच क्लब, इसका फ्लोर प्राइस जो है अराउंड 16.35 इथेरियम के पास है। उसके बाद इसका बोर्ड एप केनल क्लब आया। उसके बाद एक और कलेक्शन रिसेंटली आया था, उसका नाम है other sides meta. So other sides के बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया था। सो, इसके बारे में अप्रैल में एक कलेक्शन ड्रॉप होता है इन 2022। सो, इसमें देख सकते हैं मैंने आ, मैंने अप्रैल अप्रैल 30 को पोस्ट डाला था यूजर्स को बोलते हुए like my views, why should you mint other side meta NFT by investing $7000। So इसमें $7000 इन्वेस्ट करने से दो एनएफटीज मिंट कर सकते थे। वो क्यों मिंट करना आपको रीजन से वीडियोस मैंने मैंने डाला था। जो भी यूजर्स वो वीडियो को देख के उसमें इन्वेस्टमेंट किया उसका प्रॉफिट्स आप देख सकते हैं स्क्रीन में। इन्वेस्टमेंट था अराउंड 6 इथेरियम के आसपास एंड ये एक एनएफटी का फ्लोर प्राइस था 7 इथेरियम था। उसके बाद 8 इथेरियम तक भी गया था। 7 इथेरियम के टाइम मैंने स्क्रीनशॉट लिए, 8 एंड 8.9 तक भी गया था। बट हमारा कम्युनिटी मेंबर जो मेरा वीडियो देख के इन्वेस्ट किया उसमें एक फ्यू यूजर जो है इस एनएफटी कलेक्शन को 16 इथेरियम के पास सेल किया। मतलब sixteen eight into eight into two sixteen Ethereum के पास दो एनएफटी सेल किया था। उस यूजर्स को 10 इथेरियम का प्रॉफिट मिला straight away in hours. So उस टाइम इथेरियम का प्राइस $2800 था, इसका मतलब टोटल प्रॉफिट हो गया $28,000। सो आप कैलकुलेट कर सकते हो उसका वैल्यू कितना होगा।
इतना almost 24 lakhs in INR जो है प्रॉफिट मिला in a single day to users who followed my other side video. So same team की तरफ से एक और कलेक्शन आ रहा है, उसका नाम है dookey dash, एक स्किल बेस्ड एनएफटी कलेक्शन है। सो ये मेरे हिसाब से it will be very good collection, but इसमें थोड़ा इन्वेस्टमेंट ज़्यादा लगेगा, बट डेफिनेटली इसमें रिटर्न्स भी उतना एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सो अभी ये क्या है आपको एक्सप्लेन करूंगा। सो ये एक स्किल बेस्ड गेम है, सो स्किल बेस्ड मिंट है, sorry not game, skill based mint. इसका मतलब क्या होता है, बेसिकली अदर साइड में क्या हुआ था, आपको बेसिकली मिंट करना था, गैस फीस जो ज्यादा पे करेगा उसको फर्स्ट मिलता था एनएफटी। सो इसमें ऐसा नहीं है। सो आपको इसमें एक पास लेना होगा, गेम प्ले पास, उसके बाद ये dookey dash करके एक गेम है, उस गेम को आपको प्ले करना होगा, मतलब खेलना होगा। जिसको ज्यादा स्कोर मिलेगा उसको उतना अच्छा एनएफटी मिलेगा। सो इसमें जितने भी यूजर्स हो पासेस अवेलेबल है, जिसके पास भी वो पासेस अवेलेबल है एंड वो एटलीस्ट एक गेम खेला तो उसको डेफिनेटली इसमें इस एनएफटी कलेक्शन में मिंटिंग करने का चांस मिलता है। सो अभी वो पासेस आपको कैसे पा सकते हैं, so claim your passes. So passes लाने के लिए वेरी बिग प्रॉब्लम ये है कि ये only bored ape yacht club and mutant ape yacht club NFT holders को ही अवेलेबल है। मतलब इसमें टेन थाउजेंड कलेक्शन, टेन थाउजेंड एनएफटी से इसमें ट्वेंटी थाउजेंड है, टोटल थर्टी थाउजेंड मेंबर जो भी इस एनएफटी को होल्ड करा दो कलेक्शंस को, वो एक होल्ड, एक एनएफटी का होल्डर एक पास क्लेम कर सकते हैं। सो आप, आप सोच रहा होगा आ, आप और मैं, मेरे पास ये कलेक्शन में कोई भी एनएफटी नहीं है, हमारे जैसे लोग क्या कर सकते हैं। सो हमारे जैसे लोग क्या कर सकते हैं, जो भी एनएफटी पास क्लेम करेगा, एक क्लेमिंग पीरियड जो है सेवनटीन्थ जनवरी को स्टार्ट होगा, मतलब कल से स्टार्ट होगा, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के हिसाब से, टाइम अनाउंस नहीं है। सो कल से स्टार्ट होगा एंड ये क्लेमिंग स्टार्ट होने के बाद ये यूजर जो है जिसके पास भी मल्टीपल एप्स है वो ओपन सी में लिस्ट करेगा। सो अगर आपको चाहिए तो आप ओपन सी में जाके प्राइस थोड़ा फ्लक्चुएट होगा, थोड़ा कम होने के बाद आप इस पासेस को बाई कर सकते हैं डायरेक्टली फ्रॉम ओपन सी। सो अभी हम इसको क्यों बाई करेंगे, सो जिसके पास भी ये पास अवेलेबल है फ्रॉम एटीन्थ जनवरी, सो जनवरी 18 से वो सीधा ये गेम प्ले कर, कर, कर सकते हैं। सो इस गेम का नाम है dookey dash. सो आप राइट साइड में देख रहे हैं ना, गेम ऐसा होगा बेसिकली, ये थोड़ा इजी गेम होगा, बट आप जितना लंबा जाएंगे, जितना ज्यादा पॉइंट्स अक्यूमुलेट करेंगे, जितना ज्यादा स्कोर करेंगे, आपके स्कोर के हिसाब से आप मिंट कर सकते हैं during the minting event. So अभी ये गेम जो है एटीन्थ जनवरी से एट्थ फरवरी तक आप खेल सकते हैं, which is for three weeks duration में आप इस गेम को खेल सकते हैं। एंड उसमें जिस गेम में आपको हाईएस्ट स्कोर होगा वो कंसिडर होगा for our, for your minting. So अभी फेब एट तक गेम चलेगा, फेब एट के बाद वन वीक गैप रहेगा, उसके बाद मेन इंपॉर्टेंट इवेंट आएगा, उसका नाम है द समोनिंग। सो इधर एक पागल कुत्ता दिख रहा है ना आपको, एक एक्सपेरिमेंट कर रहा है एंड वो रिसर्च कर रहा है विद those passes. तो जिसके पास भी वो पास अवेलेबल है, ये पास जो आपने अवेलेबल है एंड उस पास के साथ एटलीस्ट आप एक गेम खेला होगा तो आपको ये ये डॉगी जो है ये आपको एक special summoning NFT which some power जो है वो आपको मिलेगा। सो ये आप देख सकते हैं the summoning होगा ऑन फिफ्टीन जनवरी। सो फिफ्टीन जनवरी को आपको ये समनिंग इवेंट होगा, मतलब फिफ्टीन जनवरी को आप इस पेज में आके अगर आपके पास पास है एंड उसके साथ एटलीस्ट वन गेम खेला तो आप इस एनएफटी को मिंट कर सकते हैं। इसमें बेसिकली हम जो मिंट कर रहा है उसका एक सीक्रेट कोड है अभी तक, पावर सोर्स, उसका नाम क्या है, उसका कलेक्शन का नाम क्या है, उसके अंदर से क्या निकलेगा, उसका आर्ट वर्क क्या है, वो सारे डिटेल्स अभी तक रिवील नहीं है। So this could be something interesting. So अभी फेब फिफ्टीन के बाद आपको ये पावर सोर्स मिलेगा, उतना ही नहीं गए। सो आप देख सकते हैं मिंटिंग पास जो है आपको मिलेगा। उसके बाद फर्स्ट स्किल बेस्ड गेम ने आपको एक पावर सोर्स मिलेगा, वो एवोल्यूशन वन है उसका। उसके बाद भी वो मिंट होने के बाद भी आप फ्यूचर में उस एनएफटी होल्डर्स को अनदर मिनी गेम सेट वन आएगा, जो उस गेम को प्ले करके उस एनएफटी को नेक्स्ट लेवल में अपग्रेड कर सकते हैं। एंड उसके बाद एक और गेम आएगा सेट टू, उसमें गेम प्ले करके एवोल्यूशन नंबर थ्री भी बना सकते हैं। मतलब एक एनएफटी से फ्यूचर में आपको अनदर एडवांटेज हो सकता है for evolving it. May be उसके साथ दूसरा एनएफटी मिल सकता है, नहीं पता, बट सेम एनएफटी को अपग्रेड करने का चांसेस हो सकता है एंड उसके थ्रू आपका एनएफटी का वैल्यू धीरे धीरे बढ़ सकता है। सो, ये इसका कंप्लीट ग्राफ है एंड इसका कंप्लीट uh, डिटेल्स मैंने आपको बता दिया। सो बेसिकली आपको क्या करना होगा, कल तक वेट करना होगा सेवनटीन जनवरी एंड वंस ये पासेस जो है ओपन सी में अवेलेबल होने के बाद आपका इन्वेस्टमेंट के हिसाब से प्लान करके बाई कर सकते हैं। सो मेरे हिसाब से ये anywhere between five to ten Ethereum के बीच में हो सकता है एक पास का वैल्यू, क्योंकि ओनली थर्टी थाउजेंड NFT कलेक्शन होगा एंड ये पासेस जिसके पास है वही उसको मिंट कर सकते हैं by playing the game. So बस इतना ही। अगर आप रिस्क ले सकते हैं तो उतना अमाउंट कैपिटल आपके पास अवेलेबल है तो आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। एंड मेरे हिसाब से ये मे बी एवोल्यूशन वन फिफ्टीन फेब में आप अच्छा गेम खेल के उसको एनएफटी कलेक्शन को मिंट किया तो मे बी समथिंग इंटरेस्टिंग आपको उस पास के अंदर से और पावर सोर्स के अंदर से मिल सकता है and it could be having good value. So same thing मैंने अदर साइट्स में भी बताया था। सो, उसमें यूजर्स को ऑलमोस्ट टेन इथेरियम का प्रॉफिट मिला which is around twenty eight thousand dollars. उसमें भी मैंने मेंशन किया it is high risk investment guys, high value investment ऊपर से। तो आपको फाइव टू टेन इथेरियम मतलब will be very huge cost. So आप देख के प्लान करके आप उतना रिस्क ले सकते हो, उतना फंड आप रिस्क कर सकते हो तो तभी आप इसमें ट्राई करना, क्योंकि हाई रिस्क का मतलब हाई रिटर्न्स मिल सकता है। सेम इसमें मिला है बट ये मे बी इसमें आप कुछ मिस्टेक करके अगर आप हाई प्राइस में बाई किया उसके बाद उतना प्राइस नहीं गया तो you might be losing some Ethereum. So ध्यान में रखते हुए इसमें इन्वेस्टमेंट करना, ब्लाइंडली मैंने वीडियो बनाया करके इन्वेस्टमेंट नहीं करना, आप ओन रिसर्च करके इन्वेस्टमेंट कीजिए। मैं इसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए प्लान कर रहा हूँ, कल लिस्ट होने के बाद वो अगर टेन इथेरियम के अंदर उसका फ्लोर प्राइस है तो I will try to buy at the correct price and मैं उसके बारे में गेम प्ले गेम प्ले करके उसका गेम प्ले का भी आपको वीडियो बना के पोस्ट करूंगा इन दिस चैनल। सो बस इतना ही गाइस आज का वीडियो ऑल अबाउट इस particular Dookey Dash skill based minting event के बारे में डिटेल्स। ये वीडियो आपको थोड़ा भी हेल्पफुल लगा, अच्छा लगा, मेरे चैनल को फर्स्ट टाइम आ रहा तो चैनल को सब्सक्राइब करना। अभी तक आप मेरा ट्विटर को फॉलो नहीं कर रहे तो इमीडिएटली फॉलो करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, क्योंकि इसमें मैं interesting updates regularly time to time देते रहता हूँ। So that's all guys, thanks for watching, जय हिंद।